मामला हमील पूर्जनपत के तैसिल सरीला के अंध्रगत आने वाले ग्राम बरॉली खरका का है जहां गाउं के ही रहने वाले महेंद्र यादप पुत्र रामसेबक यादप के घर में बली बेड बक्रिया जल कर खाक हो गई सूचना मिलते ही मौके बर पहुचे नायाब तैसिलदार लेख पाल अबम चिकासी थाना एसो ने जली बेड बक्रियों को बहार निकलवाया और उनका लेखा जोका कर लिया जिसमें नायाब तैसिलदार का कहना है की पीडित किसान को सासन की तरफ से सरकारी मदद दिलाने की बात कई हमीरपुर से सद्धा मुसेन गिरपोर्ट एसकेच नीज क्या नाम है आपका मेहन कहां के रहने वाली हो बरोली ये क्या घटना हुई आपके साथ आग लग गए राक जो ये आग लगी है मकान में क्या संभावना है कि आग मतलब लगाई गई है या लगी है अब जे पता नहीं है मालूम मालूम इसमें आपका लगवक कितना नुक्सान होगा है असीन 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 मतलब क्या ये बक्रियां थी या गाड़ रहे गाड़ रहे अच्छा कितनी थी टोटल टोटल असीन असी थी तिन इसमें लगवक आपका कितना नुक्सान होगा है मामला तो आपने देख लिया है रात में बकरियों को बाड़े में आग लग गई थी इसमें काफी बकरियों जलके मर गई लगवक संक्या कितनी होगी सर लगवक हमको जो बाहर निकाल के देखी गए तो 31 बकरिया और वो मिलके हैं कुछ अंदर बता रहे हैं कि जलके को खाकोबे नहीं दिखाई देखी धन्यवाद